ओम शांति ओम शांति आज 22 एपरिल दोहजार चौबिस दिन सौमवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महावा क्यों को नीठे बच्चे, सर्व का सदकती दाता एक बाप है बाप जैसी निशकाम सेवा और कोई भी नहीं कर सकता प्रश्न, न्यू वर्ल स्थापन करने में बाप को कौन सी महनत करनी पड़ती है एकदम अजामिल जैसे पापियों को फिर से लक्ष्मी नारायन जैसे पुझे देवता बनाने की महनत बाप को करनी पड़ती है बाप तुम बच्चों को देवता बनाने की महनत करते बाकी सर्वातमाएं वापिस शंतिधाम जाती हैं हर एक को अपना हिसाब किताब चुक्तू कर लाइक बन कर वापिस खर जाना है गीत इस पाप की दुनिया से ओम शंति मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना बच्चे जानते कि यह पाप की दुनिया है नई दुनिया होती है पुन्य की दुनिया वहाँ पाप होता नहीं, वह है राम राज्य, यह है रावन राज्य, इस रावन राज्य में सब पतित दुखी हैं, तब तो पुकारते हैं, हे पतित पावन आकर हमें पावन बनाओ, सभी धर्म वाले पुकारते हैं, ओ गौड फादर आकर हमें लिबरेट करो, गाइट बनो, गोया बाप जब आते हैं तो जो भी धर्म है सारी स्रश्टी में सब को ले जाते हैं इस समय अभी रावन राज्य में हैं सभी धर्म वालों को ले जाते हैं वापिस शांती धाम विनाश तो सब का होना ही है बाप यहां आकर बच्चों को सुख दाम का लायक बनते हैं सभी का कल्यान करते हैं इसलिए एक को ही सर्व का सदगती दाता सर्व का कल्यान करने वाला कहा जाता है बाप कहते हैं अभी तुम को वापिस जाना है सभी धर्म वालों को शांती धाम, निर्वान धाम जाना है जहां सभी आत्माएं शांती में रहती है पेहत का बाप जो रचियता है वही आकर सभी को मुक्ती और जीवन मुक्ती देते है तो महिमा भी उसे एक गौड फादर की करनी चाहिए जो सर्व की आकर सेवा करते हैं उनको ही याद करना चाहिए बाप खुद समझाते हैं मैं दूर देश परम धाम का रहने वाला हूँ सबसे पहले जो आदी सनातन देवी देवता धर्म था वह है नहीं इसलिए मुझे पुकारते हैं मैं आकर सभी बचो को वापिस ले जाता हूँ अब हिंदू कोई धर्म नहीं है असल है देवी देवता धर्म परंटु पवित्रना होने के कारण अपने को देवता के बदले हिंदू कह दिया है हिंदू धर्म स्थापन करने वाला तो कोई है नहीं गीता ही है सर्वशास्त्र शिरोमनी वह भगवान की गाई हुई है भगवान एक को ही कहा जाता है God Father श्री कृष्ण वा लक्ष्मी नारायन को God Father वा पतित पावन नहीं कहेंगे यह तो राजारानी है उन्हों को ऐसा किसने बनाया बाप ने बाप पहले नई दुनिया रचते हैं जिसके यह मालिक बनते हैं कैसे बने यह कोई मनुश्य मात्र नहीं जानते हैं बड़े बड़े लकपती मंदिरादी बनाते हैं उन्हों से पूछना चाहिए इन्होंने यह व अपने धर्म को भूले हुए हो आदी सनातन देवी देवता धर्म को न जानने के कारण सब और और धर्मों में कनवर्ट हो गए हैं वे फिर रिटर्न होंगे अपने अपने धर्म में जो आदी सनातन देवी देवता धर्म के हैं वे फिर अपने ही धर्म में आ जाएंगे Christian धर्म का होगा तो फिर Christian धर्म में आ जाएगा यादी सनातन देवी देवता धर्म का सैपलिंग लग रहा है जो जो जिस धर्म का है उनको अपने अपने धर्म में आना पड़ेगा यह जाड़ है इनकी तीन ट्यूब्स है फिर उनसे व्रद्धी होती जाती है और कोई यह knowledge दे ना सके अब बाप कहते हैं तुम अपने धर्म में आ जाओ कोई कहते हैं मैं सन्यास धर्म में जाता हूँ रामक्रिश्न पर्महंस सन्यासी का follower हूँ अब वह हैं निवरती मार्ग वाले तुम हो प्रवरती मार्ग वाले ग्रस्त मार्ग वाले निवरती मार्ग वालों के followers कैसे बन सकते हैं तुम पहले प्रवरती मार्ग में पवित्र थे फिर रावन द्वारा तुम अपवित्र बने हो यह बाते बाप समझाते हैं तुम हो ग्रस्त आश्रम के भक्ती भी तुमको करनी है बाप आकर भक्ति का फल सदगती देते हैं का जाता है religion is might बाप religions थापन करते हैं तुम सारे विश्व के मालिक बनते हो बाप से तुमको कितनी might मिलती है एक सर्व शक्तिमान बापी आकर सबकी सदगती करते हैं और कोई न सदगती दे सकते हैं न पा सकते हैं यहाँ ही व्रद्धी को पाते रहते हैं वापिस कोई भी जा नहीं सकता बाप कहते हैं मैं सभी धर्मों का सर्वेंट हूं सबको आकर सदगती देता हूं सदगती कहा जाता है सत्यूग को मुक्ती है शांतिधाम में तो सबसे वड़ा कौन हुआ? बाप कहते हैं, हे आत्माई, तुम सब ब्रदर्स हो, सबको बाप से वर्सा मिलता है, सबको आकर अपने-अपने सेक्शन में भेजने के लाइक बनाता हूं, लाइक नहीं बनते, तो सजाएं खानी पड़ती हैं, हिसाब किताब जुक्तु कर, फिर वापिस जागते हैं, वह है शांती धाम, और वह है सुख धाम, बाप कहते हैं, मैं आकर न्यू वर्ल्ड स्थापन करता हूं, इसमें मेहनत करनी पड़ती है, एकदम अजामिल जैसे पापियों को आकर ऐसा देवी देवता बनाता हूं, जब से तुम वाम मार्ग में गए हो, तो सीड़ी नीचे उतरते आए हो, इचरासी जन्मों की सीड़ी है ही, नीचे उतरने की, सतो प्रधान से सतो रजों तमों, अभी यह है संगम, बाप कहते हैं, मैं आता ही एक बार हूं, मैं कोई इब्राहम बुद्ध के तन में नहीं आता हूं, मैं पुर्शोत्तम संगम युग पर ही आता हूं, अब कहा जाता है, फॉलो फादर, बाप कहते हैं, तुम सब आत्माओं को मुझे ही फॉलो करना है, मामे कम याद करो, तो तुम्हारे पाप योग अगनी में भस्म हो जाएंगे, इसको कहा जाता है, योग अगनी, तुम हो सच्चे सच्चे ब्राहमन, तुम कामचिता से उतर ज्यानचिता पर बैठते हो, यह एक की बाग समझाते हैं, क्राइस्ट भुधादी सब एक को याद करते हैं, परन्तु उनको यथार्थ कोई जानते नहीं, अब तुम आस्तिक बने हो, रचता और रचना को तुमने बाप द्वारा जाना है, रिशी मुनी सब नेती नेती कहते थे, हम नहीं जानते, स्वर्ग हैं सच खंड दुख का नाम नहीं, यहां कितना दुख है, आयो भी बहुत छोटी है, देवताओं की आयो कितनी बड़ी है, वह हैं पवित्र योगी, यहां है अपवित्र भोगी, सीड़ी उतरते उतरते आयो कमती होती जाती है, अकाले मृत्यू भी होती रहती है, बाप तुमको ऐसा बनाते हैं, जो तुम 21 जन्म कभी रोगी नहीं बनेंगे, तो ऐसे बाप से वर्षा लेना चाहिए, आत्मा को कितना समझदार बनना चाहिए, बाबा ऐसा वर्षा देते हैं, जो वहाँ कोई दुख नहीं, तुम्हारा रोना चिल्लाना बंध हो जाता है, सब पाड़धारी है, आत्मा एक शरी छोड़ दूसरा लेती है, यह भी ड्रामा है, बाबा कर्म अकर्म विकर्म की गती भी समझाते हैं, ब्रह्मा का दिन और रात गाई हुई है, ब्रह्मा का दिन रात सो ब्रहमणों का, अब तुम्हारा दिन होने वाला है, महाशिवरात्री कहते हैं, अब भगती की रात पूरी हो, ज्यान का उदय होता है, अब है संगम, तुम अब फिर से स्वर्गवासी बन रहे हो अंधियारी रात में दक्के भी खाए टिपड़ भी गिसाई पैसे भी खलास किये अब बाप कहते हैं मैं आया हो तुमको शांती धाम और सुखधाम ले जाने के लिए तुम सुखधाम के रहवासी थे चुरासी जन्म के बाद दुखधाम में आकर पड़े हो फिर पुकारते हैं बाबा आओ इस पुरानी दुनिया में ये तुम्हारी दुनिया नहीं है तुम अब योगबल से अपनी दुनिया स्थापन कर रहे हो तुमको अब डबल अहिंसक बनना है ना कामकटारी चलानी है ना लड़ना जगड़ना है बाप कहते हैं मैं हर पांच हजार वर्ष के बाद आता हूं ये कल्प पांच हजार वर्ष का है ना की लाखों वर्ष का अगर लाखों वर्ष का होता तो फिर यहां बहुत आदम शुमारी होती गपोड़े लगाते रहते हैं इसलिए बाप कहते हैं मैं कल्प कल्प आता हूँ मेरा भी ड्रामा में पार्ट है पार्ट बिगर मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ मैं भी ड्रामा के बंधन में हूँ पूरे टाइम पर आता हूँ मन मनाभव परंतो इसका कोई अर्थ नहीं जानता बाप कहते हैं देख के सबी संबंद छोड़ मामे कम याद करो तो सब पावन बन जाएंगे बच्चे बाप को याद करने की मैनत करते हैं यह है ईश्वर ये विश्व विद्याले ऐसे विद्याले और हो न सके यहां इश्वर बाप आकर सारे विश्व को चेंज करते हैं हेल से हेविन बना देते हैं जिस पर तुम राज्य करते हो अब बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे यह हैं बाबा का भागेशाली रत जिसमें बाप आकर परवेश करते हैं शिव जयन्ती को कोई भी जानते नहीं है वे तो कह देते परमात्मा नाम रूप से न्यारा है अरे नाम रूप से न्यारी तो कोई चीज होती नहीं कहते हैं यह आकाश है तो यह नाम तो हुआ ना बल पोलार है परंतु फिर भी नाम है तो बाप का भी नाम है कल्यानकारी फिर भगती मार्ग में बहुत नाम रखे हैं बाबुरी नाथ भी कहते हैं वे आकर काम कटारी से छुड़ा कर पावन बनाते हैं नीवरती मार्ग वाले ब्रह्म को ही परमात्मा मानते हैं उनको ही याद करते हैं ब्रह्म योगी तत्व योगी कहलाते हैं परंतु वे हो गया रहने का स्थान जिसको ब्रह्मांड कहा जाता है वे फिर ब्रह्म को भगवान समझ लेते हैं समझते हैं हम लीन हो जाएंगे गोया आत्मा को विनाशी बना देते है मैं ही आकर सर्व की सद्गति करता हूँ इसलिए एक बाप की जयन्ती हीरे तुल्ले है बाकी सब जयन्तियां कोडी तुल्ले है शिबाबा ही सब की सदगती करते हैं तो वह हीरे जैसा वही तुमको गोलन एज मिले जाते हैं यह नौलेज तुमको बाप ही आकर पढ़ाते हैं जिससे तुम देवी देवता बनते हूँ फिर यह नौलेज प्रायलोप हो जाती है इन लक्षमी नारायन में रचता और रचना क नौलेज नहीं है बच्चों ने गीत सुना कहते हैं ऐसी जगह ले चलो जहां शान्ती और चैन हो वह है शान्ती धाम फिर सुख धाम वहां अकाले मृत्यू नहीं होती तो बाप आए हैं बच्चों को उस सुख चैन की दुनिया में ले चलने अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते रात्री क्लास अभी तुम्हारी सूरेवंशी चंद्रवंशी दोनों डिनाइस्टी बनती हैं जितना तुम जानते हो और पवित्र बनते हो उतना और कोई जान नहीं सकेंगे ना पवित्र बन सकेंगे बाकी सुनेंगे बाप आया हुआ है तो बाप को याद करने लग जाएंगे सो भी तुम आगे चल यह भी देखेंगे, लाखों करोडों समझते जाएंगे, वायो मंडली ऐसा होगा, पिछाडी की लड़ाई में सभी होपलेस हो जाएंगे, सभी को टच होगा, तुम्हारा आवाज भी होगा, स्वर्ग की स्थापना हो रही है, बाकी सभी का मौत तयार ह परंतु वह समय ऐसा होता है, जो घुटका खाने का समय नहीं रहेगा, आगे चल बहुत समझेंगे जो होंगे, ऐसे भी नहीं, यह सभी उस समय होंगे, कोई मर भी जाएंगे, होंगे वही जो कल्प कल्प होते हैं, उस समय एक बाप की याद में होंगे, आवाज भी कम हो ज जाए कि अभी विनाश होना है दुनिया चेंज होनी है विवेक कहता है विनाश तब होगा जब बॉम्स गिरेंगे अभी आपस में कहते रहते हैं कंडीशन करो वचन दो हम बॉम्स नहीं छोडेंगे लेकिन यह सभी चीजे बनी हुई है विनाश के लिए तुम बच्चों को नई दुनिया बन रही है समझते हो बाप ही नई दुनिया स्थापन करेंगे वहां दुख का नाम नहीं होगा उसका नाम ही है पेराडाइज जैसे तुमको निश्चे है वैसे आगे चल बहुतों को होगा क्या होता है जिनको अनुभव पाना है वे आगे चल कर बहुत उस समय तुम्हारी अवस्था भी बहुत अच्छी होगी, साक्षक कार भी करेंगे, कल्प कल्प जैसे विनाश हुआ है, वैसे होगा, जिन में निश्चे होगा, चक्र का ज्यान होगा, वैं खुशी में रहेंगे, अच्छा, रुहानी बच्चे, गुड नाइट, धारना के लिए मुख्य सार, डबल अहिंसक बन, योग बल से इस हेल को हेविन बनाना है, तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का पुर्शार्थ करना है, एक बाप को पूरा-पूरा फॉलो करना है, सच्चा-सच्चा ब्रहमन बन, योग अगनी से विकर्मों को दग्त करना है, सब को कामचिता से उतार ग्यानचिता पर बिठाना है अब आप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे सेवा में सफलता का अधार आपकी नीश्वार्थ और निर्विकल्प स्थिती है इस स्थिती में रहने वाले सेवा करते स्विम भी संतुष्ट और हर्शित रहते और उनसे दूसरे भी संतुष्ट रहते सेवा में संगठन होता है और संगठन में बेन-बेन बाते हैं बेन-बेन विचार होते हैं लेकिन अनेकता में मूझो नहीं ऐसा नहीं सोचो किसको माने किसको नहीं माने नीस्वार्त और निर्विकल भाव से निर्डेलो तो किसी को भी व्यर्थ संकल्प नहीं आएगा और सफलता मूर्थ बन जाएंगे स्लोगन अब सकाश द्वारा बुद्धियों को परिवर्तन करने की सेवा प्रारंब करो ओम शांति